नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिशीर दोस्त संजीवनी में एक वार फिर से आप सभी का शारत करता हूँ जी हाँ दोस्तों आप सभी आप सभी को गर्म पानी से नहने में मज़ा तो बहुत आता हूँ गर्म पानी से ठंड में नहने का एक अलग ही मज़ा होता है लेकिन क्या आप जाउनते हैं गर्म पानी से नहने से बहुत सारे नुकसान है जी हाँ आज का यही टॉपिक है आज मैं इसी पर बात करने वाला हूँ पूरे वीडियो को जरूर सुनियेगा यह बहुत ही आवश्यक है गर्म पानी से नहने वाले साथान हो जाए गर्म पानी से नहने के बहुत सारे नुकसान सर्दी में अधिकतर लोग गर्म पानी से नहते हैं लेकिन अगर यह पानी 32 डिग्री से ज़्यादा गर्म होता है तो श्किन और बालों के लिए नुक्सान पहुचा सकता है अगर आप सरदी में श्किन और बालों को हेल्दी रखना चाहते हैं तो जादा गर्म पानी से ना ना है गर्म पानी से नाने पर श्किन में redness, l факies और allergy की प्रॉबलम हो जाती है या पानी इसकीन को ड्राई करता है इसमें इसकीन इंफेक्शन का खट्राब बढ़ सकता है इसका बालों पर बहुत बुरा असर पड़ता है इससे बालों का माइस्चर कम हो जाता है जिससे बाल रफ और ड्राई हो सकते है गर्म पानी के कारण इसकीन की ड्राइनेस बढ़ती है इसमें खुजली की प्रॉब्लम हो सकती है इससे नाने पर आखें ड्राइ हो जाती है इसके कारण आखों में रेटनेस, खुजली और बार बार पानी आने की प्रॉब्लम हो सकती है गर्म पानी स्कल यानि खोपड़ी को ड्राइ करता है ऐसे में डेंडरफ बढ़ सकती है गर्म पानी के कारण स्किन के टिसूज डेमेज होने लगते है ऐसे में स्किन पर समय से पहले जुरियां आ सकती है गर्म पानी के कारण बालों में डेंडरफ की प्रॉब्लम बढ़ने लगती है ड्राय हो चुके बाल टूटे भी जाता लगते हैं इससे बाल जढने की प्रॉब्लम बढ़ जाती है गर्म पानी के कारण इसकीन का मॉइस्चर कम हो जाता है इससे skin का glow भी कम हो जाता है गर्म पानी के कारण हात और पेरों के नाखून भी कमजोर होने लगते हैं इसमें dryness आ जाता है इससे या जल्दी तूटने लगते हैं तो दोस्तों आपको आज का ये हमारा टिप्स कैसा लगा हमारी यह जानकारी कैसी लगी यदि दोस्तों आपको अच्छी लगी हमारे एफ़ट बन तो किर्पिया लाइक का बटन जरूर दवाए हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हम इसी तरह नए नए जानकारी आपके लिए र